Welcome back. देखिए हम लोग linear transformation, linear algebra के बहुत सारे क्वेश्चंस को हम लोगों ने देखा हुआ है, प्रैक्टिस आपने काफ़ी कर रखा है। आगे हम लोग कुछ और क्वेश्चन देख लेंगे जो टेलीग्राम पे आपके चले थे और आप लोगों ने इसको बनाया था। देख लीजिए कितना आपने करेक्ट किया है, ठीक है। तो यहाँ पे देखें कि आपको पहले तो ये दे रखा है कि आपको स्टैंडर्ड बेसिस में काम करना है, तो ये आपके लिए एक गिफ्ट हो जाता है। ये मैंने पहले भी आपको बताया था कि ये जहाँ आपको दिया रहेगा तो आपके लिए काम बहुत सिंपल हो जाता है। आर क्यूब से आर क्यूब में करना है, ठीक है, ट्रांसफॉर्मेशन आपको, और उसके लिए जो मैट्रिक्स रिप्रेजेंटेशन है वो आपको दे रखा है। तो आपको पूछता है कि इमेज टू वन टू क्या होगा, ठीक है। देखिए इसका दो तरीका है। एक तो ये है कि आपको जैसे यहाँ इधर दिख रहा है कि आपका जो ट्रांसफॉर्मेशन है वो क्या है, वो आपका आर क्यूब से आर क्यूब है, ठीक है, R cube to R cube, ये आपका ट्रांसफॉर्मेशन है। तो जो स्टैंडर्ड बेसिस आपको दे रखा है वो है आपका one zero zero, zero one zero और जीरो जीरो वन, ठीक है। तो पहले तो आप चाहें तो कोई एक एलिमेंट आप ले लेंगे, क्या, एक्स वाई जेड, और इसको आप क्या करेंगे, बेसिस के लीनियर कॉम्बिनेशन में लिख करके जो भी कांस्टेंट अल्फा बीटा गामा है उसको पुटअप कर देंगे, तो आपको टी एक्स वाई जेड वहाँ से मिल जाएगा लगाने पे ट्रांसफॉर्मेशन, ठीक है। एक तो ये हो गया। दूसरा जो आसान तरीका है वो ये है कि चूंकि आपको स्टैंडर्ड बेसिस में काम करना है तो with respect to standard basis हम क्या कर सकते हैं, हम डायरेक्ट या तो मैट्रिक्स लिख सकते हैं या मैट्रिक्स को देख करके हम transformation T X Y Z define कर सकते हैं। कैसे, तो यहाँ पे आप रो को देखिए, फर्स्ट रो को देखेंगे तो क्या बनेगा, तो आप एक्स वाई जेड लगा दीजिए, तो two x plus y minus z, ठीक है, टू को एक्स से मल्टीप्लाई किया, वन को वाई से और माइनस वन को जेड से, तो ये बन गया पहला इमेज, ठीक है। फिर दूसरे में लगाएंगे तो क्या बन जाएगा, x minus y plus z, ठीक है, ये हो गया दूसरे से। तीसरे वाले से क्या बनेगा, तो वो बनेगा आपका three x plus y minus two z. तो ये सिंपली आपका टी एक्स वाई जेड का वैल्यू हो गया, ठीक है। ये आपको बेनिफिट मिलता है with respect to standard basis, ठीक है। अगर कुछ और बेसिस रहता तो हम ऐसे नहीं लिख सकते थे, ठीक है ना। तो अब देखिए सिंपली क्या करना है, आपको निकालना है टू वन टू, तो टू वन टू निकाल लीजिए, यानी एक्स को टू पुट कीजिए, वाई को वन और जेड को टू, तो क्या आता है देख लीजिए। तो ये आपका आ जाएगा four plus one minus two, यहाँ पे आपका आ जाएगा two minus one plus two, और ये आपका आ जाता है सिक्स प्लस वन माइनस, ठीक है, थ्री टू जा six plus one minus two two four, correct है। तो आपका क्या आ जा रहा है, तो ये आपका आ गया थ्री, यहाँ भी आपका आ गया थ्री, यहाँ भी आपका आ गया थ्री, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा क्या है, बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। इस तरीके से आप सिंपली काम यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फिर देखिए, इसके बाद है आपका ट्वेल्व नंबर, ठीक है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे हमारे पास में है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, राइट। क्या कहता है कि स्टैंडर्ड बेसिस आर थ्री में आपको काम करना है। अगेन आपको स्टैंडर्ड बेसिस दे रखा है तो आपको तो मज़े ही मज़े हैं, ठीक है। ट्रांसफॉर्मेशन आर क्यूब से आर क्यूब डिफाइन कर रखा है और टी ई वन का इमेज आपको ये दिया हुआ है, टी ई टू का इमेज ये है, टी ई थ्री का इमेज ये है। बहुत सिंपल हो गया, चूँकि आपको स्टैंडर्ड बेसिस में काम करना है तो आप तो डायरेक्ट इमेज देख करके आप लिख सकते हो। जैसे देखिए टी ई वन क्या दिया हुआ है, टी ई वन दे रखा है मेरे को seven E one minus five E three, correct है, ठीक है। तो सेवन ई वन का मतलब होता है कि ई वन जो होता है आपका वन जीरो जीरो होता है, ठीक है, माइनस फाइव। ई थ्री क्या होता है, ये होता है जीरो जीरो और वन। अगर मैं इसको थोड़ा सा सोल्व करूँ तो ये हो जाएगा सेवन जीरो जीरो, ठीक है, मल्टीप्लाई कर दिया, ये हो जाएगा आपका जीरो जीरो फाइव। इस तरीके से ये आपका आ जाता है सेवन जीरो माइनस फाइव। तो सेवन जीरो जो माइनस फाइव है ये आपका क्या होगा, ये आपका फर्स्ट कॉलम होगा। तो आपको देखना है कि फर्स्ट कॉलम कौन सा है, तो ये आपका पहला कॉलम यहाँ पे मैच कर जा रहा है, बाकी किसी में ये कॉलम नहीं दिया है तो यही आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। बहुत ज़्यादा मेहनत करने का ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो देखिए, जब जहाँ तक बात होती है कि ऑप्शन को एलिमिनेट करने की, तो वो आप बहुत जल्दी कर पाते हैं, करेक्ट है, ठीक है। जैसे मैं आपको बता रहा हूँ टेक्निक, तो इसलिए कि जब आपका एक करेक्ट हो गया तो बाकी तो आपका रॉन्ग होना ही होना है। फिर भी अगर आप कंफर्म करना चाहते हो तो, तो आप कंफर्म भी कर सकते हो। जैसे टी ई टू देखोगे ना, तो टी ई टू क्या दिया हुआ है, minus two E two plus nine E three, ठीक है। तो यहाँ पे फिर से देखेंगे तो ये होगा minus two zero one zero होता है, प्लस नाइन ये हो जाएगा आपका जीरो जीरो वन। तो अगर मैं सिंप्लीफाई करूँ तो सिंपली देखिए यहाँ पे माइनस टू आएगा, पहला एलिमेंट तो जीरो आएगा, जीरो फिर माइनस टू आएगा दूसरा एलिमेंट, और तीसरा एलिमेंट लास्ट वाले से नाइन आ जाएगा, तो जीरो माइनस टू नाइन, तो सेकेंड कॉलम भी आपका मैच कर रहा है, ठीक है। अगर आप टी ई थ्री देखें तो टी ई थ्री क्या है, तो ये है आपका E one plus E two plus E three, ठीक है, यही आपको गिवन है। तो यहाँ से आप देखिएगा तो क्या आ जाएगा, ये आ गया वन जीरो जीरो प्लस ये होता है जीरो वन जीरो और ये होता है आपका जीरो जीरो और वन, तीनों को ऐड कीजिएगा डेफिनेटली वन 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 आएगा, तो आपको पूरा मैच कर रहा है, तो पहला ऑप्शन आपका करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है। आगे बढ़िए, तो इस तरह का देखिए बहुत सिंपल क्वेश्चन होता है जो आपको स्टैंडर्ड बेसिस में दिया रहता है, तो आप बहुत जल्दी उसको कर पाएंगे। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन, ठीक है। क्या कह रहा है ये, ये कहता है हमको कि पी टू आर जो है पोलिनोमियल स्पेस है, ठीक है। बेसिस आपको दे रखा है यहाँ पे क्या है, वन एक्स और एक्स स्क्वायर, करेक्ट है जी, ठीक है। तो अगेन देखिए ये जो है आपको क्या है, ये आपका स्टैंडर्ड बेसिस होता है, ठीक है, for the polynomial P two R, यानी जो आपका पोलिनोमियल है, ठीक है, पी टू आर, जिसका डायमेंशन क्या होगा, डायमेंशन होगा आपका यहाँ पे थ्री, तो उसके लिए आपको यहाँ पे तीन एलिमेंट दे रखा है, तीनों आपको स्टैंडर्ड बेसिस है, ठीक है।
बेसिस का एलिमेंट है। तो अब यहाँ पे हमको जो मैट्रिक्स रिप्रेजेंटेशन दिखाना है वो दिखाना है फॉर दिस इमेज। तो बहुत सिंपल हो गया। देखिए पहले तो आप देखिए पी टू आर है ना, तो इसका मतलब है कि जो ट्रांसफॉर्मेशन है हमको वो पी टू आर से पी टू आर करना है, पी टू आर से पी टू आर, ठीक है, ये हमको करना है ट्रांसफॉर्मेशन। और डायमेंशन है इसका थ्री, इधर भी डायमेंशन थ्री, तो मैट्रिक्स हमको मिलने वाला है थ्री क्रॉस थ्री का, तो सारा ही थ्री क्रॉस थ्री का दिया है, ये एक अच्छी बात है, ठीक है। बेसिस का जो एलिमेंट है वो है आपका वन एक्स और एक्स स्क्वायर, इधर भी होगा और इधर भी वही एलिमेंट होगा, ठीक है। अब देखते हैं कि वन का इमेज क्या बनेगा। तो यहाँ पे आपको इमेज दे रखा है कि इमेज क्या बन रहा है, तो इमेज बन रहा है P X minus P zero divided by X, ठीक है जी, ये मेरा टी पी एक्स है, क्लियर है। तो अगर मैं टी वन निकाल लूँ वन का इमेज देखने के लिए, तो टी वन क्या होगा, तो पी एक्स यानी पोलिनोमियल वन ही रहेगा, पी जीरो जीरो डालने से कोई फर्क पड़ेगा नहीं वन पे, तो वन ही रहेगा, डिवाइडेड बाई वन, तो ये आपको आ जाता है जीरो, यानी वन जो है वो क्या किसको मैप कर रहा है, जीरो को मैप कर रहा है, ठीक है। अच्छा, अगर मैं इस जीरो को चाहूँ कि इसके लीनियर कॉम्बिनेशन में लिखूँ, इस तरफ जो बेसिस है उसके लीनियर कॉम्बिनेशन में, तो क्या आ जाएगा, तो ये आपका आ जाएगा zero into one plus zero into x plus zero into x square, यानी जो पहला कॉलम है जो हमको कोऑर्डिनेट वेक्टर मिलेगा अल्फा बीटा गामा, ठीक है, तो पहला कॉलम जीरो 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 मिलेगा। तो जीरो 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 कहाँ दिख रहा है भाई, दो जगह दिख रहा है, तो बी भी हो सकता है और सी भी हो सकता है, तो आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो सेकंड इमेज देखिए, सेकंड इमेज आपका क्या है, एक्स का इमेज, तो एक्स का इमेज देख लेते हैं क्या मिलेगा। तो एक्स का इमेज निकालेंगे तो पी एक्स हो जाएगा एक्स, ठीक है, जीरो पे इसका वैल्यू हो जाएगा जीरो, पी जीरो जीरो हो गया डिवाइडेड बाई एक्स, ठीक है। अगेन ये कैंसिल होकर के आपको वन मिलता है। तो इसको अगर मैं चाहूँ तो कैसे लिखूंगा, तो इसको मैं चाहूँगा तो लिखूंगा zero into sorry one into one plus zero into x plus zero into x square, तब ये हिट कर गया, ठीक है। तो अब जो कॉलम आपको मिल रहा है वो है वन जीरो और जीरो, वन जीरो और जीरो। तो वन जीरो जीरो कहाँ पे है, तो अगेन ये दोनों में है, ठीक है, तो अभी तक फैसला नहीं हुआ, अगेन बी और सी में चल रहा है, दोनों में से कोई भी हो सकता है। लास्ट वाले पे जाएंगे तो लास्ट वाले देखते हैं T x square, T x square को देखेंगे इसका इमेज क्या आएगा, तो पी एक्स हो जाएगा x square, P zero, zero पे वैल्यू इसका जीरो हो जाएगा डिवाइडेड बाई एक्स, ठीक है। तो कैंसिल होकर के ये एक्स बचता है। इसको अगर मैं चाहूँ बेसिस के लीनियर कॉम्बिनेशन में लिखना तो कैसे लिखूंगा, तो zero into one plus one into x plus zero into x square, ठीक है। जो थर्ड कॉलम आ रहा है वो है जीरो वन और जीरो, यानी जीरो वन और जीरो। तो जीरो वन और जीरो इसमें दिख रहा है, तो इसके पास सारे ही सही कॉलम्स हैं, तो आपका जो ऑप्शन नंबर बी है वो क्या है, वो यहाँ पे करेक्ट है, ठीक है। तो इस तरीके से देखिए क्वेश्चन करना होता है, मुश्किल क्वेश्चन नहीं होता है, बहुत आसानी से आप क्वेश्चन को कर सकते हैं, ठीक है। तो आई होप इसी तरह से आपने भी किया होगा, और जितने भी ट्रांसफॉर्मेशन के क्वेश्चन हैं, बहुत सारे क्वेश्चन इसी तरह के आते हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं एग्जाम के लिए, तो आपको अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना है, ठीक है। तो चलें इसी तरह का क्वेश्चन और भी हम लोग लेकर के आएंगे। तो आई होप आपके लिए फ्रूटफुल था, अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, बहुत सारा कंटेंट है इसको आप पढ़ करके बहुत अच्छा कुछ कर सकते हैं, ठीक है। तैयारी करते रहिए, कॉन्सेप्ट पढ़ लीजिएगा, कॉन्सेप्ट आपका, आपकी कॉन्सेप्ट क्लैरिटी रहेगी ना तो आपको एमसीक्यूज़ में दिक्कत नहीं होंगे, ठीक है। Thank you very much.